हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है CricSPARK follow the passion. अगर आपका भी पैशन क्रिकेट है तो अभी जाके मेरे चैनल को Subscribe करो, वीडियो को लाइक करो अगर आपको पसंद आता है तो, वरना डिसलाइक भी कर सकते हो। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं दोस्तों कि Dream 11 IPL जो हमारा स्टार्ट होने वाला है, तो इसमें बहुत सारे बंदों को लग रहा होगा कि घर बैठे-बैठे Dream 11 से कुछ पैसे कमाए जाए, तो मैं इसी से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ दोस्तों। आपका जो कुछ भी फ़ोन रहेगा उसके अंदर अगर Dream 11 का ऐप इंस्टॉल्ड है तो उसमें रजिस्टर करके आप खेल सकते हो, या फिर रजिस्टर कैसे करना है और कैसे उसका टीम बना के खेलना है, क्या उसके रूल्स है, ये सब कुछ आज के वीडियो में हम देखेंगे। तो पहले क्या करना है, आपको गूगल में जाना है। ओके दोस्तों, गूगल में जाने के बाद होम पेज के ऊपर जो कुछ भी रहेगा dream eleven डॉट कॉम ऐसा सर्च करना है। ऐसा लिख के सर्च रिजल्ट जो कुछ भी आएगा वो ऐसा दिखेगा, ठीक है। ऊपर ही माही साहब दिखेंगे, ठीक है। वहाँ पे लिखा है download the app, play now. दोनों में से कुछ भी कर सकते हो आप। डाउनलोड the app अगर ऐप चाहिए आपको, प्ले now पे क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आपको टीम की तरफ रिडायरेक्ट करेगा और पूछेगा कि लॉगिन करो। अगर आप रजिस्टर्ड यूज़र है, मतलब पहले भी आप खेल चुके हैं, रजिस्टर्ड हुआ है, तो डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हो। और अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो आपको पहले रजिस्टर करना पड़ेगा। या तो प्ले नाउ पे जाओ ताकि आप ब्राउज़र में ही खेल पाओगे, या फिर डाउनलोड दी ऐप करो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ऐप को डाउनलोड करो। क्यों? क्योंकि ऐप में आपको बहुत मिल सकते हैं, ठीक है। एक बार आपने लॉगिन रजिस्टर करके लॉगिन कर दिया, एक बार आपने रजिस्टर करके लॉगिन कर दिया तो बाद में आपको अगर रियल कैश कमाना है तो आपको रियल कैश कमाना है तो आपको आपका पैन कार्ड और बैंक डिटेल्स वहाँ पे अपलोड करना होता है और बैंक में आपके पैसे आ जाते हैं जब कुछ आप जीतते हो। अभी खेलते कैसे हैं, रूल्स। तो रूल देखो दोस्तों, आपको यहाँ पे ग्रुप्स मोर, मोर वाला जो ऑप्शन है इसमें फैंटेसी पॉइंट्स सिस्टम फिर fan code shop, how to play, यहाँ पे सब कुछ डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। जैसे how to play है, इसके अंदर अगर आप जाओगे तो आपको दिखेगा कि रूल्स क्या-क्या है, टीम कैसे क्रिएट करते हैं, फैंटेसी पॉइंट सिस्टम क्या होती है, अदर इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या है। फिर यहाँ पे फैंटेसी पॉइंट सिस्टम है जिसके अंदर आपको बताया गया है कि आपके बैट्समैन ने अगर एक रन बनाया तो एक पॉइंट मिलता है, बाउंड्री स्कोर किया तो बोनस एक मिलता है, सिक्स मारा है तो बोनस दो पॉइंट्स का मिलता है, हाफ सेंचुरी के लिए आठ पॉइंट्स का बोनस मिलता है, सेंचुरी बोनस प्लस सिक्सटीन होता है, और ज़ीरो पे आउट हुआ तो माइनस दो का बोनस हो जाता है। ये मतलब पॉइंट सिस्टम है। अगर बॉलिंग देखेंगे तो विकेट लिया तो प्लस पच्चीस पॉइंट्स हो जाते हैं, चार विकेट का हॉल लिया तो प्लस आठ, पाँच विकेट का हॉल लिया तो प्लस सिक्सटीन हो जाएंगे, और अगर आपके बॉलर ने मेडन ओवर डाला है तो प्लस एट पॉइंट्स मिल जाएंगे। फील्डिंग का देखा जाए तो रन आउट आता है फील्डिंग के अंदर और कैचिंग, तो कैच के लिए प्लस आउट पॉइंट्स है प्लस आठ, और स्टंपिंग रन आउट, जितने भी फील्डर्स वहाँ पे स्टंपिंग या फिर रन आउट करेंगे एक अकेला, तो वो बारह पॉइंट स्कोर करेगा। और अगर रन आउट दो या दो से ज़्यादा बंदों ने किया है और या फिर कैच भी दो या दो से ज़्यादा बंदों ने लिया है तो छः छः पॉइंट्स उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। इसके अलावा कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस के ऊपर हमें पॉइंट सिस्टम भी मिलता है। जैसे कि अगर, अगर आपका कोई प्लेयर कैप्टन है तो उसके लिए आपको पॉइंट्स मिलेंगे डबल, मतलब एक रन के लिए दो पॉइंट्स, ठीक है, वैसे रहेगा। और अगर वही प्लेयर आपका वाइस कैप्टन है तो डेढ़ गुना पॉइंट्स, एक पॉइंट की जगह पे वन पॉइंट फाइव पॉइंट्स, दो पॉइंट की जगह पे तीन पॉइंट्स, ठीक है, ऐसा होता है उसका पॉइंट सिस्टम। अभी चलते हैं टीम बनाने की तरफ। तो यहाँ पे मैच जो रहेगा, जो कुछ भी, जैसे यहाँ पे T K R versus Saint Lucia Zouks का मैच है, सी पी एल का फाइनल है, उसका टीम बना के मैं आपको बताता हूँ। तो उसके मैच के कॉन्टेस्ट के अंदर जाओगे तो आपको क्रिएट टीम वाला ऑप्शन दिखेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा छः टीम बना सकते हो और छः के छः अलग टीम्स कॉन्टेस्ट में डाल सकते हो। भाई टीम कैसे बनाना है तो यहाँ पे देखो ऊपर दिया है select one two four keeper. अभी इनमें से जो कुछ भी आपको पसंद है वो कीपर आप सेलेक्ट कर लो। जैसे टीम साइफर्ट है, इंटरनेशनल खेलते हैं, अच्छे कीपर है, मैंने उनको सेलेक्ट किया। अगर आपको और कोई चाहिए तो जैसे डंग एंड्रयू फ्लेचर है वेस्ट इंडीज़ के ओपनर बल्लेबाज, उनको सेलेक्ट कर सकते हो। फिर बैट्समैन की बात करेंगे तो सिमंस है, मनरो है, डैरन ब्रावो है। तो आप चाहे चाह चाहे तो ऐसे ऊपर के तीन, यहाँ पे भी ऊपर के दो तीन जो भी नाम वाले खिलाड़ी हैं उनको सिलेक्ट कर सकते हो, ऐसे अलग-अलग प्लेयर सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन ऊपर देखो क्या हो रहा है प्रॉब्लम, टी के आर के हो गए सात प्लेयर्स, एस एल जेड के हो गए तीन प्लेयर्स, टीम दस प्लेयर्स की नहीं हो सकती, क्रिकेट में इलेवन प्लेयर्स की टीम होती है। पॉइंट्स आपके पास बचे हैं सात, सौ पॉइंट्स के अंदर अंदर आपको टीम बनानी होती है और आपने पॉइंट्स को कंज्यूम कर लिया, तो ये भी नहीं चलेगा दोस्तों। ऐसे में एक्सपेंसिव प्लेयर्स के ऊपर दाव लगाना मुश्किल पड़ जाता है, ठीक है। जैसे कायरन पोलार्ड की जगह पे आप डेवे वेन ब्रावो को पिक कर सकते हो, रास्टन चेस की जगह पे कायरन पोलार्ड ले सकते हो। कम पॉइंट्स वाले प्लेयर जैसे लेंडन सिमंस है, मनरो है, तो क्योंकि कैरेबियन प्रीमियर लीग है तो हम प्रेफरेंस देंगे वेस्ट इंडीज़ की खिलाड़ियों को, तो नजीबुल्लाह ज़ादरान को पिक कर सकते हो जो कि बांग्लादेश सॉरी अफगानिस्तान के हैं। ये पियर जो ऑफ स्पिनर था पिछले मैच में उसने अच्छा किया था। केस्ट्रिक विलियम्स आपको पता ही होगा, विराट कोहली के साथ इसका बढ़िया राइवलरी बन चुका था और विराट के साथ जो राइवलरी बना सकता है तो वो अच्छा प्लेयर होगा। हम्म। तो ये बात है, ऐसे आप टीम बना सकते हो। तो किसी भी टीम के मैक्सिमम सात प्लेयर्स ले सकते हो, किसी भी दूसरे टीम के कम से कम चार प्लेयर लेने होंगे। या फिर आप टीम बैलेंस बनाना चाहते हो तो एक को हटा के, जैसे टी के आर के सात से ज़्यादा प्लेयर हो रहे तो टी के आर का एक प्लेयर हटा के सेल जेड का दूसरा प्लेयर ले लो, छः पाँच का कॉम्बिनेशन बन जाएगा। ऐसे आप टीम बना सकते हो। यहाँ पे टीम प्रीव्यू भी देख सकते हो आप, ऐसे आपको दिखेगा बैट्समैन कौन से है, बॉलर कौन से है टीम प्रीव्यू के अंदर। और कंटिन्यू करोगे तो कैप्टन Vice Captain चूज़ करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऊपर देखो क्या लिखा है, captain gets double points, vice captain gets one and half time points, ठीक है। तो कैप्टन Vice Captain कोई भी आपकी मर्जी से बना लेना है। तो मैंने साइफर्ट को और डैरन ब्रावो को कैप्टन Vice Captain बना दिया है। सेव टीम कर देना है। जैसे ही आपकी टीम सेव हो जाती है तो आप कॉन्टेस्ट के ऊपर जा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे अलग-अलग तरीके के कॉन्टेस्ट है, तो मेगा कॉन्टेस्ट पे क्लिक करेंगे हम तो ऐसा दिखेगा। तो कौन सी टीम के साथ ज्वाइन करना है छः में से वो भी पूछेगा वो। अभी तो मेरे अकाउंट में ज़्यादा बैलेंस नहीं है, तो मैं बताऊंगा आपको कि फ्री ऑफ कॉस्ट वाला कॉन्टेस्ट पहले खेल लेना है। तो उसको ज्वाइन कैसे करना है, ज्वाइन बटन पे क्लिक कर देना है डायरेक्टली, और वो पूछेगा कि कौन सा टीम आपको चाहिए, उसके हिसाब से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना है।
ठीक है दोस्तों, सेलेक्ट टीम, फर्स्ट टीम को मैंने सेलेक्ट कर लिया, ज्वाइन कर दिया। देखो ऐसा आता है, कैश कितना जाने वाला है टू पे, ज्वाइन द कॉन्टेस्ट करेंगे हम तो हमारा टीम कॉन्टेस्ट के अंदर आ जाएगा। लीड बोर्ड के ऊपर देखोगे तो आपको अपना टीम दिखाई देगा। यहाँ पे फर्स्ट जो टीम रहेगा वो आपका ही रहेगा। देखो ये हमने टीम बनाया था जो आपको अभी स्क्रीन के ऊपर दिखेगा। आप सोचोगे कि नीचे वाले प्लेयर्स का भी टीम आपको दिखना चाहिए। मैच शुरू होने तक ये कोई भी टीम आपको नहीं दिखता है दोस्तों, क्योंकि क्या होता है दूसरे का टीम देखोगे तो वो चीटिंग हो जाएगा ना। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे खेला जाता है Dream 11. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और IPL शुरू होने तक वेट करो। ज़्यादा से ज़्यादा Dream 11 में आप जीतोगे ऐसा मैं होप करता हूँ। Thank you, keep watching, keep supporting.